शुक्रवार को जारी किये गए एक्जिट पोल के नतीजों को लेकर भाजपा की रास्ति उपाधियक शिवप पूर्य मुख्यमंत्री रॉक्टर रमन सिंग ने चतिसगड में भाजपा की सरकार बनाने का दावा किया है चतिसगड के पूर्य मुख्यमंत्री और भाजपा नेता रमन सिंग ने कहा कि भाजपा बावन पचपन सीटों पर बढ़त लेकर सरकार बनाएगी उन्होंने कॉंग्रिस पर कटाक्ष करते हुए कहा कि 75 पार वाले 40 तक पहुँच गए हैं दो तिन सर्वे में उन्हें 40 तक दिखाया जा रहा है लेकिन वे 75 पार कह रहे थे अब 40 पर आकर रुग गए हैं दिन तारी को जो नतीजें आएंगे उसमें कॉंग्रिस 40 से भी नीचे जाने वाली है यह जाके 52 और 56 पचपन सीट में जाके रुकेगा और भारती जन्ता पार्टी स्पस्ट बहुमत के साथ सरकार बनाए अब आप रिशन लूटस की बात वही लोग कर रहा है जिनके मन में डर और बाय है यदि आपने कुछ गल्तिया नहीं की तो उसके लिए चिंता करने की जिरुवत नहीं है तक भारती जन्ता पार्टी जीत क्याएगी जो गेब दिखाया जा रहा है हो चाहे सर्गुजा कहा हो चाहे बस्तर कहा हो उन सीटों को एदि एनलिसिस किया जाए तो उससे बड़ा इसपस्ट होता है कि भारती जन्ता पार्टी और ज्यादा सीटों में जीतेगी और कहिन कहीं वावन से पच्पन सीटों पर भारती जन्ता पार्टी बढ़त लेकर इसपस्ट बहुमत से 36 गड़ में सरकार बनाने जा रही है 55 पार वाले 40 तक भी पहुंच गए 2-3 सर्वे में जो रिपोर्ट आ रहा था चालिस से 50 दिखाने का प्रयास हुआ यहनिging 40 तक दो सर्वे के रिपोर्ट में canggres को आते हुए दिखाया जा रहा है 42 तक आते हुए दिखाया जा रहा है कहां 75 पार करने वाले चानलिस में आके रुके हुए हैं यह एक्जिट पॉल का नतीजा है जो तीन तारिक को जो नतीजा आएगा उसमें तो और समतकारिक होगा यह चालिस नहीं यह 35 से नीचे जाने वाली है कांग्रेज क्योंकि चालिस तक भी नहीं पहुँचेगी मैं इस पस्तूप से आज आपको कह रहा हूं तीन तारीक के नतीजे आपको दिखाएंगे अई भाई 75 से 40 तक तो सर्वे में दिखा रहा है कहीं कहीं 40 से 50 तक दिखा रहा है तो 75 से 42 तक तो लागे पठक दिया वोटों का परसेंटेज भारती जनता बाटी 15 15 से 48 तक हम इनके सर्व परसेंटेज है उस आदार पर रिजल्ट को लाते हुए नहीं दिखाया है